नमस्कार, capital tv uttar pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने छठ महापर्व के अवसर पर व्यवस्थाएं और आमजन की आवश्यकताओं को लेकर आयोजित उच्च स्तरीय बैठक में कुछ दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें कि 30 और 31 अक्टूबर को लोक आस्था का महापर्व छठ मनाया जाने वाला है, जिसको लेकर CM Yogi ने कहा कि सुरक्षित और स्वच्छ छठ के संदेश के साथ जनसभाओं का सम्मान किया जाए। इसमें उन्होंने छह बिंदुओं को छठ के लिए बनाया है। देखते हैं कि आखिर वो छह नियम क्या हैं जो छठ के दौरान होंगी।
बैठक में उप मुख्यमंत्री Brajesh Pathak, लोक निर्माण मंत्री जितिन प्रसाद, परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह, नगर विकास मंत्री अरविंद शर्मा और जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह मौजूद रहे। CM Yogi ने कहा कि पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार में इस पर्व की विशिष्ट परंपरा रही है। छठ महापर्व में बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं की सपरिवार सहभागिता होती है। ऐसे में नदी घाटों पर स्वच्छता, सुरक्षा, पर्याप्त प्रकाश व्यवस्था, पार्किंग, मोबाइल टॉयलेट, पेयजल सहित जन सुविधा की व्यवस्थित प्रबंधन किए जाएं। सीएम ने उच्च स्तरीय बैठक में कुछ दिशा निर्देश दिए जो इस प्रकार हैं। छठ घाटों के पास स्वास्थ्य शिविर लगाए जाएं। यहां डेंगू, बुखार और विभिन्न जल जाति बीमारियों की जांच की व्यवस्था होनी चाहिए। व्रतधारी माताएं ठंडे पानी में देर तक खड़ी रहती हैं। ऐसे में किसी आपात स्थिति से निपटने के लिए प्राथमिक चिकित्सा का समुचित प्रबंध किया जाए। जिन नदी, तालाब और अन्य जलाशयों पर छठ पूजन की परंपरा है, वहां पानी की पर्याप्त उपलब्धता होनी चाहिए। आपात स्थिति के लिए एसडीआरएफ, एनडीआरएफ की टीमों की तैनाती होनी चाहिए। सुरक्षा के दृष्टिगत पूजन स्थल पर पुलिस की उपस्थिति रहे। महिला पुलिस की भी तैनाती की जाए। कुछ पुरुष पुलिस को सादी वर्दी में भी तैनात किया जाना चाहिए। हर प्रमुख स्थल जहां छठ पूजन होता है, वहां पब्लिक एड्रेस सिस्टम की व्यवस्था करें। कई बार छोटे बच्चे अपने परिजनों से बिछड़ जाते हैं, ऐसे में एक हेल्प डेस्क की स्थापना भी कराई जाए। इन स्थलों पर ट्रैफिक प्रबंधन पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए। पार्किंग की समुचित व्यवस्था हो।
छठ पूजन के दौरान आतिशबाजी की परंपरा है। लोगों की आस्था का सम्मान करते हुए उनकी सुरक्षा का ध्यान रखा जाना चाहिए। ये सुनिश्चित करें कि आतिशबाजी भीड़ भाड़ से दूर हो ताकि व्रत पूजन सुचारू रूप से संपन्न हो सके। हर व्यक्ति छठ पर्व अपने पूरे परिवार के साथ मनाने की इच्छा रखता है। ऐसे में पूर्वी उत्तर प्रदेश के जिलों में लोगों को घर तक पहुंचाने के लिए अतिरिक्त बसें लगाई जाएं। दूसरे प्रदेशों से आ रहे लोगों के साथ पुलिस प्रशासन और पुलिस के लोग सहयोगपूर्ण व्यवहार करें। बैठक में माननीय उप मुख्यमंत्री Brajesh Pathak, माननीय मंत्री लोक निर्माण विभाग जितिन प्रसाद, माननीय मंत्री परिवहन दयाशंकर सिंह, माननीय मंत्री नगर विकास अरविंद शर्मा और माननीय मंत्री जल शक्ति स्वतंत्र देव सिंह जी की उपस्थिति रही।
30 और 31 अक्टूबर को लोक आस्था का महापर्व छठ मनाया जाने वाला है, जिसको लेकर CM Yogi ने कहा कि सुरक्षित और स्वच्छ छठ के संदेश के साथ जन भावनाओं का सम्मान किया जाए, जिसे छठ का त्योहार मनाने के लिए सारी महिलाएं और बेहतर तरीके से मना सकें। फिलहाल के लिए इस खबर में बस इतना ही। जुड़े रहिए capital tv uttar pradesh के साथ। नमस्कार।